आपको यूपी के सेम यूगे आदितना आतकाज आयोध्या दौरा भी है सुभा दो बजे आयोध्या के लिए रवाना होंगे सेम यूगी आयोध्या में राम जट भूनी और हनमान गड़ी के दर्शन और पूजन करेंगे सेम यूगे शाम को आयोध्या शाम को एयोध्या जोन जाइजा मीटिंग में भी शामिल होंगे दोपहर दो बजे आयोध्या दौरा भी है सेम योगी का बड़ अपडेट आपको दे रहें बलरामपूर के देवी पाटन जोन में रात को आराम फर्माएंगे दोपहर दो बजे आयोध्या के लिए रवाना होंगे योपी के सियम योगी अधकनात याँ पहुँचकर रनुवान गड़ी के दर्शन और पूझन और पूझन करेंगे और आज उस्पहले सुभा 11 बजे इमत्यान पिचर्चचा प्रोग्रामें भी शामिल हो और इस बीच आपको एक और अपडेट दे दे यूपी में नौजवानों के लिए सेम यूगी ने बड़ा फैसला लिया है सौ दिन में 10,000 से ज़ादा सरकारी नौकरियां दी जाएंगी नौजवानों को रोजगार देने के लिए सरकार पाबंध है ये बाते कहीं सेम यूगी ने अपसरान को भी दायाद दी कहा कि सेलेक्शन में शफाफित बरतने बरतना लाजमी है बड़ा अपडेट आपको दे रहें सेम यूगी ने अपसरान को इस बावत दायाद दिया आपको बता दें कि रूजगार को लेकर ये बड़ा फैसला किया गया है उत्रप्रदेश के वजिराला यूगिया अतिनाथ की जानिब से सौ दिन में दस हजार से जादा सरकारी नौकरियां दी जाएंगी नौजवानों को रूजगार देने के अवाले से ये बड़ा फैसला माना जा रहा है और इस मौकी पर सीम्यूगी ने कहा कि नौजवानों को रूजगार देने के लिए सरकार पाबंध है इस मामले में सीम्योगीन अपसरान को भी दाया दिया उनों का कि सेलेक्शन में शफाफियत बरती जाए